दोस्तों इस MCB box को कवर करके हम आज आपको एक शानदार और यूनिक डिज़ाइन बना के दिखाने वाले हैं। ये वीडियो आप दोस्तों पूरा देखते हैं तो मैं गारंटी और दावे के साथ कहता हूं आपको ये डिज़ाइन ज़रूर पसंद आएगा। और इस डिज़ाइन की सारी डिटेल आपको इस वीडियो में डिटेल के साथ वो भी स्टेप बाय स्टेप देखने को मिलेगी। बस आपको क्या करना है, वीडियो पूरा और ध्यान से देख लेना है, सारी जानकारी आपको स्टेप बाय स्टेप देखने को मिलेगी। जो भी मेजरमेंट रहेगा वो भी आपको बताऊंगा, जो भी मतलब जो भी कुछ किया हूँ सब आपको डिटेल में बताऊंगा। तो यहाँ पे देखेंगे दोस्तों हमने दो इंच का पट्टी कट करके रखा है। ये दोस्तों हमारा पट्टी अठारह एम का है, तो कुछ यहाँ पे हमने कुछ पट्टी कट किया और इसका लंबाई कट करेंगे। यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूँ, जैसे यहाँ पे हम पहले फ्रेम बनाएंगे, फ्रेम बना के फिटिंग करेंगे, उसके बाद आगे का काम करेंगे। यहाँ पे देखेंगे फ्रेम बनाने के लिए हम plywood को मेजरमेंट करेंगे और उसके बाद से पहले plywood को कटिंग करेंगे। तो यहाँ पे मैं फ्रेम को तीन साइज में बनाऊंगा, एक अट्ठारह बाई चौबीस का बनाऊंगा और एक पंद्रह इंच बाई बारह इंच का बनाऊंगा, एक अठारह बाई अठारह इंच बाई पंद्रह इंच का बनाऊंगा। तो यहाँ पे दोस्तों बनाने के लिए यहाँ पे साइड साइड से हमने देखेंगे, जैसे हाफ चेक करके बनाते हैं तो उसी हिसाब से दोस्तों बनाने के लिए यहाँ पे दोनों साइड हमने दो दो इंच को छोड़ रख छोड़ करके रखा है और बीच में हमने एक प्लाई छोटा मतलब करके रखा है। तो इसको मतलब इस तरह से बना देंगे तो यहाँ पे देखेंगे कुछ इस तरह से ये आपको फिक्स करने के लिए काम आ जाएगा। हाफ चेक करके कभी बनाना चाहिए, इसी तरह से बनाना चाहिए, ये काफ़ी आसान रहता है। और आपको जब इस तरह से बनाता है बनाना है तो राइट एंगल भी चेक कर कर लिया कीजिए, ताकि अगर आपका पीस जब राइट एंगल में रहेगा तो काफ़ी मतलब अच्छा दिखेगा। तो यहाँ पे देखेंगे हमने एक साइड को plywood को जोड़ लिया है कुछ इस तरह से, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और सेम इसी तरह से दूसरी तरफ का भी जोड़ देते हैं। ये हाफ चेक करके हमने देखेंगे, यहाँ पे मैंने बताया था ना आपको, तीन फ्रेम बनाने वाले हैं और एक को हम फ्रेम नहीं बनाएंगे। बाकी यहाँ पे फ्रेम बनाने के बाद क्या करेंगे, आप दीवार पे हम ओलंबा से मार्किंग कर लेंगे। यहाँ पे देखेंगे ऊपर एक काटकोना पकड़ के नीचे एक काटकोना पकड़ के इस तरह से मार्किंग कर देंगे। और उस मार्किंग से क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पे बॉटम रख के सीधा मार्किंग कर देंगे। और ये इलेक्ट्रिक बॉक्स आपको दिख रहा है, अब उसके ऊपर से यहाँ पे मेजरमेंट करेंगे। यहाँ पे एक तरफ इस तरफ देखते हैं और इस दोनों तरफ मेजरमेंट करके और उसमें सत्रह नंबर पौन इंच खीला फंसा देंगे। तो उससे होगा ये, हम जब पट्टी फिट करेंगे तो हमको आप काफ़ी आसान रहेगा। यहाँ पे बाकी यहाँ पे देखेंगे ये दो इंच चौड़ा और डेढ़ इंच मोटा, ये हमने plywood जो है ये बाईस इंच लंबा काट रखा है। और यहाँ पे आप देखेंगे एक पीस में हमने दो होल लगाया है, बाकी दूसरे पीस में हमने तीन होल लगाया है। यहाँ पे देखेंगे तीन होल, अब एक पीस में दो और एक पीस में तीन क्यों, मैं आगे आप, आपको बताऊंगा। यहाँ पे देखेंगे होल लगाने के बाद गुर्जस कर लेते हैं ताकि हमारे इसको अच्छे से बढ़ जाए। यहाँ पे जो हमने मार्किंग उस पर रख देंगे और रखने के बाद यहाँ पे मार्किंग कर देंगे ताकि हम इसमें होल ला के इसको फिटिंग कर सकें। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था कि हमने इसमें दो होल लगाया था, तो ऊपर की तरफ आप देखेंगे हमने दो होल ही लगाया, तीन होल वाला नहीं रखा है। क्योंकि अगर मैं आपको यहाँ पे मतलब दिखाऊँ आपको तो यहाँ पे देखेंगे वायरिंग पूरा ऊपर से आया हुआ है। तो इस बात का आपको ध्यान देना है ताकि आपका होल वायरिंग में नहीं जाना चाहिए। अगर वायरिंग में जाएगा तो आपको दिक्कत हो जाएगा। बाकी उस बात का ध्यान देके आपको पट्टे को फिटिंग करना है। तो यहाँ पे मैंने इसके लिए बॉक्स क्यों नहीं बनाया, क्योंकि हमको मतलब फोर साइड दो दो इंच का नहीं देना था, इसीलिए हमने इसको बॉक्स नहीं बनाया है। ऊपर और नीचे दो दो इंच का पट्टी लगा देंगे, उसके बाद साइड साइड में एक एक इंच का पट्टी लगा देंगे तो हमको काम आए, क्योंकि इसके ऊपर हम मतलब स्लाइडिंग शटर बनाने वाले हैं। तो यहाँ पे देखेंगे एक, एक पट्टी को हमने फिक्स कर दिया है, अब दूसरे पट्टी को फिक्स करेंगे। ये जो हमारा बॉक्स बनेगा दोस्तों ये बाईस इंच बाईस इंच बाई बाईस इंच यानी twenty two into twenty two inches का ये बनने वाला है। तो कुछ इस तरह से दोस्तों मार्किंग करेंगे और जो हमने साइड में ओलंबा का मार्किंग किया था बॉटम से, उसी में टच करके इस जो ऊपर और नीचे तो जो पट्टी है उसको फिटिंग करेंगे तो हमारा जो ये एरिया है एकदम राइट एंगल में आएगा, क्योंकि जो मेजरमेंट हमने लिया है सीलिंग से लिया तो सीलिंग उतना आउट नहीं रहता है, तो आप सीलिंग से मेजरमेंट कर सक, कर सकते हैं। अगर आपको सीलिंग से मतलब भरोसा नहीं है तो लेवल पाइप लगा के भी कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे देखेंगे ऊपर नीचे दो हमने फिटिंग किया, साइड में हमने जैसे बताया था एक इंच का कुछ इस तरह से हमने बॉक्स को बना लिया है। अब यहाँ पे दोस्तों उसके नीचे हम यहाँ पे चौदह इंच का मार्किंग करेंगे। यहाँ पे दोनों साइड चौदह चौदह यानी कि फोर्टीन इंचेस का मार्किंग करेंगे। और मार्किंग करने के बाद जो हमने जो लंबा वाला मार्किंग किया बॉटम से, वहाँ से दो इंच का मार्किंग करेंगे, यानी टू इंचेस का मार्किंग करेंगे ऊपर और एक नीचे। अगर आपको पूरा ये ये जो डिज़ाइन बनाना है तो आप चाहें तो वीडियो को पुश कर करके एक पेपर और कॉपी लेके आप पूरे मतलब डिटेल को लिख सकते हैं। अगर आपको बनाना है तो आप पूरे मतलब जो भी मेजरमेंट रहेगा मैं आपको क्लियर बता दूंगा और दिखा भी दूंगा, आप चाहे तो उसको देख के लिख के बना सकते हैं। बाकी यहाँ पे देखेंगे ये हमारा बारह इंच और पंद्रह इंच वाला मतलब फ्रेम है, ये चौड़ाई में बारह इंच है और ये लंबाई में ये पंद्रह इंच का है। तो यहाँ पे मतलब इसको भी इसको जगह पे रख के और हैमर मशीन से होल लगा के इसको फिटिंग करेंगे। जैसे दोस्तों इसको आप चाहे तो मतलब डायरेक्ट प्लाई लगा के भी, जैसे सामने से प्लाई लगा के बना सकते हैं, और अगर चाहे तो मतलब इस तरह फ्रेम बना के भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पे हमने होल को लगा लिया है और लगाने के बाद इसको इसको फिटिंग कर देंगे। यहाँ पे आप चाहे तो प्लास्टिक का भी गट्टी ले सकते हैं, मैंने यहाँ पे लकड़ी का लिया है, सागौन का जो पट्टी होता है उसको हाथ से बना के इसको गट्टी को लिया है। अब इसमें थोड़ा थोड़ा गुम्मा का मार्किंग कर देंगे, उससे होगा ये हमारा स्क्रू सही जगह पर जाके बैठ जाएगा। तो यहाँ पे चारों होल में स्क्रू को लगा देते हैं और मशीन से इसको टाइट कर देते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे, और आप हमें कमेंट करके ये बताइए कि आपने भी कभी ये MCB box को कवर करके कुछ डिज़ाइन वर्क किया है क्या। अब उसके बाद दोस्तों ऊपर से हम छः इंच के यहाँ पे मार्किंग करेंगे और वो मार्किंग पे दोस्तों क्या करेंगे, सीलिंग से मेजरमेंट कर लेंगे। यहाँ पे जो भी मेजरमेंट आएगा वही मेजरमेंट हम यहाँ पे उतार देंगे। यहाँ पे देखेंगे और एक मार्किंग हम और उतार लेंगे ताकि हमारा फ्रेम इसमें बैठ जाए। तो यहाँ पे दो मार्किंग उतार लिए हैं और यहाँ पे साइड से हम छः इंच का मार्किंग करेंगे, यानी सिक्स इंचेस का मार्किंग करेंगे। एक मार्किंग ऊपर करेंगे और एक मार्किंग नीचे करेंगे। तो यहाँ पे देखेंगे दो मार्किंग हो चुका है। अब इसमें हम ये फ्रेम को रख देंगे, ये ये अट्ठारह बाई चौबीस का है और उसके नीचे भी हम एक मार्किंग करेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं मार्किंग को आपको दिख रहा होगा। और साइड से भी यहाँ पे छः इंच का मार्किंग करेंगे, यानी सिक्स इंचेस का मार्किंग करेंगे। और वो मार्किंग को यहाँ पे जो हमने बॉटम का मार्किंग किया था उसमें मेजरमेंट चेक करके और सेम मार्किंग नीचे भी कर देंगे। उससे होगा ये जो हमारा पीस जो हम जो फ्रेम लगाएंगे वो एकदम वो लंबे में होगा। तो यहाँ पे ये दोस्तों ये हमारा अठारह इंच हाइट है और पंद्रह इंच चौड़ाई का ये फ्रेम है। बाकी यहाँ पे देखेंगे चार बॉक्स हमने बना लिया है। अब चार बॉक्स बनाने के लिए बात क्या करेंगे दोस्तों, इसके ऊपर प्लाई फिक्स करेंगे। इसके ऊपर अगर आप चाहें तो मतलब सिक्स एम एम का प्लाई लगा सकते हैं, चाहे तो बारह एम एम का भी लगा सकते हैं, लेकिन हम इसको, हमें इसको दो इंच मोटा बनाना है। तो इसीलिए हमने डेढ़ इंच का फ्रेम बनाया था और आधा इंच का प्लाई लगा देंगे तो ये जो हमारा बॉक्स है वो दो इंच हाइट का बन जाएगा। तो यहाँ पे हमने वेस्टेज प्लाई लिया है तो हमारा प्लाई थोड़ा छोटा पड़ रहा था, इसीलिए हमने एक इंच का पट्टी का टुकड़ा एक और लगा देते हैं तो हमारा कवर हो जाएगा। बाकी इसी तरह से दूसरे, दूसरा जो हमारा फ्रेम है उसके ऊपर भी प्लाई लगा देते हैं।
और प्लाई लगा के इस, इसमें अच्छी तरीके से खीले से इसको फिक्स कर देते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आप देखेंगे हमने तीन को, यानी कि अभी मैं अब दिखाई देता हूँ आपको, तीन को हमने प्लाई लगाया है, बाकी चौथा जो हमारा मेटल वाला है उसको, जो हमारा एमसीबी वाला बॉक्स है उसको प्लाई नहीं लगाया है। अब जो हमने पूरे तीन बॉक्स को प्लाई लगाया है उसके ऊपर हम लगाने वाले हैं बीनियर। उसको हम लेमिनेट नहीं लगाएंगे, यानी कि माइका नहीं लगाएंगे, उसके ऊपर बीनियर लगाएंगे। तो बीनियर का दोस्तों यहाँ पे देखेंगे फेविकोल हमने लगा लिया है और फेविकोल लगाने के बाद इसके ऊपर पेस्ट कर देते हैं। तो यहाँ पे फेविकोल कभी भी आपको मतलब शायद आप कारपेंटर अगर काम करते हैं तो आपको मालूम होगा, बीनियर में कभी भी एक ही में फेविकोल लगाया जाता है, दोनों में नहीं लगाया जाता है। एक में लगा दीजिए आप, अच्छे से चिपक जाता है। अब उसके बाद पेस्ट करने के लिए इसको प्रेस पट्टी से आप आसानी से इसको पेस्ट कर पेस्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों हमारा जो बीनियर है फोर साइड मतलब कातरा दे के बैठाया गया है और इसका धार बीनियर का कहीं भी नहीं दिख रहा है। तो हम यहाँ पे कातरे में भी फेविकोल लगा देते हैं अच्छी तरीके से। यहाँ पे कातरे में फेविकोल लगा देंगे तो अच्छी तरीके से पकड़ लेगा। ये हमारा ऊपर का, मैं आपको टाइम ज़्यादा नहीं लूँगा, वीडियो को एकदम शॉर्ट कर करके दिखाऊंगा और जो समझाने का तरीका है वो आपको अच्छा रखूँगा ताकि आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाए। तो यहाँ पे हमने आप देखेंगे ऊपर भी हमने चिपका लिया है और इसको प्रेस पट्टी की मदद से इसको भी फिक्स कर देते हैं, जो हमारा प्रेस पट्टी है उसको प्रेस कर देते हैं। बाकी यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा फोर साइड मतलब धार कहीं नहीं दिख रहा है और इसी तरह से हमने तीन बॉक्स को पेस्टिंग कर लिया है। अब इतना काम करने के बाद दोस्तों क्या करना है, यहाँ पे देखेंगे मेरे पास है ये एमडीएफ का पट्टी, ये एक इंच चौड़ा है और ये पौन इंच यानी कि थ्री फोर्थ मोटा है। तो यहाँ पे हमने इसमें क्या करना है, इसमें तीन होल लगा देंगे, एक दो तीन होल लगा देंगे, क्योंकि इसको हमको दीवार में फिक्स करना है। तो दीवार में फिक्स करने के लिए इसको होल तो लगाना ही पड़ेगा। तो इसमें यहाँ पे फाइव एम एम बीट से होल लगा देते हैं और होल लगाने के बाद इसमें फिटिंग करने के लिए हो जाएगा। तो यहाँ पे जैसे कि ये बाईस इंच मतलब ये मतलब ये सॉरी चौबीस इंच हाइट का है, तो इसमें हम तीन स्क्रू लगाएंगे, उससे होगा ये मतलब अच्छी तरीके से पकड़ बना लेगा। बाकी यहाँ पे इसमें भी गुर्जस कर देंगे तो ये मतलब स्क्रू का मत्था जो इसमें आसानी से बैठ जाएगा, ताकि इसमें पेंट वगैरह जो भी होगा वो अच्छी तरीके से हो जाएगा, स्क्रू नहीं दिखेगा। बाकी यहाँ पे देखेंगे ये जो हमारा पैनल हमने बनाया हुआ है उसके साइड में ही इसको अच्छी तरीके से ऊपर से और नीचे से लेबल रख के एकदम इसमें टच करके इसको फिटिंग करेंगे। तो इसको भी फिटिंग करने के लिए हम दीवार फिटिंग करने वाले हैं, तो इसमें भी मतलब मार्किंग कर देंगे और इसी तरह से देखें दूसरी तरफ भी हम रख लेते हैं, रख के इसको भी मार्किंग करके और दीवार में हम होल लगा के जैसे हमने बॉक्स को फिटिंग किया है, फ्रेम को फिटिंग किया है, सेम उसी तरह से इसको भी फिटिंग कर देंगे। दोस्तों मेरे मेरे को आप एक कमेंट करके बताइए, क्या आप भी कभी MCB box को कुछ कवर करके कुछ डिज़ाइन बनाए हैं क्या? अगर बनाए हैं तो मुझे भी बताइए ताकि हमें भी मालूम चल सके। बाकी यहाँ पे बॉक्स के साइड में अगर आप गिट्टी लगाते हैं तो आपको ध्यान दे के हथौड़ी चलाना है, ताकि आपका जो हथौड़ी है वो बॉक्स पे नहीं लगना चाहिए। अगर बॉक्स पे लगेगा तो बीनियर का जो कॉर्नर होता है वो टूट जाएगा, तो दिखने में थोड़ा भी अच्छा नहीं दिखेगा। तो इसलिए आप ध्यान से काम कीजिए ताकि काम आपका ख़राब ना हो। तो यहाँ पे दोस्तों आप देखेंगे दोनों तरफ का हमने जो गट्टी है वो लगा दिया है। गट्टी थोड़ा थोड़ा बाहर था तो उसको हम क्या करते हैं, एक्सा ब्लेड की मदद से इस कट कर सकते हैं। आप चाहे तो आरी से भी कट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी इसमें थोड़ा थोड़ा जैसे मैंने पहले गुम्मा लगाया, अब इसको भी गुम्मा लगा देते हैं। जिससे मैं मतलब मार्किंग कर रहा हूँ उसको आप क्या बोलते हो, मैं तो इसको गुम्मा बोलता हूँ, आपके पास ये है कि नहीं है, अगर इसको क्या बोलते हैं कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
बाकी ये जो पट्टी है उसमें फेविकोल लगा देते हैं। फेविकोल जब लगा देंगे तो स्क्रू और फेविकोल का दोनों जो मतलब पकड़ हो जाएगा एकदम अच्छी तरीके से होगा, कभी हिलेगा नहीं। तो यहाँ पे कुछ इस तरह से रख के और स्क्रू से इसको भी अच्छी तरीके से फिटिंग कर देंगे। यहाँ पे जैसे हमने पहले ओलंबे का मार्किंग किया, अभी ओलंबे का मार्किंग करके करेंगे तो आपका कोई भी पीस है वो आउट नहीं दिखेगा, इसीलिए हमने पहले ओलंबे का मार्किंग किया, बॉटम का मार्किंग किया। तो यहाँ पे देखेंगे दोस्तों कुछ इसी तरह से हमने चारों पीस को, चारों साइड मतलब इस पीस को लगा लिया है। बाकी हमने सभी जितने भी स्क्वायर बॉक्स बनाया हुआ है सभी बॉक्स में हमने बॉक्स के साइड साइड में ये पट्टी को लगा दिया है, पौन इंच बाई एक इंच चौड़ा। तो यहाँ पे मतलब याद रख लीजिएगा। बाकी जितना भी पट्टी मैं फिटिंग कर रहा हूँ सभी पट्टी का साइज़ मैं आपको फिटिंग करने के बाद टेप से दिखा दूंगा। आप चाहें तो वीडियो को पुश करके सारे मेजरमेंट को लिख सकते हैं। यहाँ पे देखेंगे, आप चाहें तो वीडियो को पुश करके जितने भी मेजरमेंट है मैं आपको टेप से क्लियरली दिखा दे रहा हूँ, आप उसको मतलब लिख सकते हैं और देख सकते हैं अगर आपको अगर ऐसा ऐसा बनाना है तो। क्योंकि दोस्तों मुझे ये डिज़ाइन तो बहुत ही पसंद आया, आप यकीन नहीं मानोगे बनने के बाद बहुत अच्छा दिख रहा था। अब फ़ोन में आप देख रहे हो आपको पता नहीं कितना अच्छा दिखेगा, लेकिन साइड पे मैं जब बनाया ना मेरे को बहुत ही प्यारा लगा ये, तो इसलिए मैं सोचा आपके साथ भी शेयर करूं। बाकी आप पट्टी जब फिट करते हैं तो उसको राइट एंगल में ज़रूर रखिए, उससे होता ये जब राइट एंगल में अपना काम होता है ना तो एकदम दिखने में क्या एकदम परफेक्ट दिखता है, एकदम अच्छा दिखता है। समझिए आप मेरी बात को, मैं कहना क्या चाह रहा हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों देखेंगे हमने इसको इसके साइड साइड में पट्टी फिट कर दिया। यहाँ पे छोटा सा एक पट्टी है, इसको फिट फिट कर दिया, इसको भी हम राइट एंगल चेक कर लेते हैं। और उसके बाद यहाँ पे देखेंगे हमने एक नीचे स्क्वायर बॉक्स बना के ऊपर और नीचे को मिला दिया है। अब इसको अच्छी तरीके से इसमें मतलब बिठा देंगे। और एक चीज़ आपको ज़रूर करना है, इस पट्टी को आप फिक्स कीजिए तो फेविकोल ज़रूर लगाइए, टक्कर पे भी लगाइए। और यहाँ पे आप जैसे मैंने बोला था आप मेजरमेंट देख के लिख लीजिए। और यहाँ पे देखेंगे जो जो मेजरमेंट है मैं सभी आपको दिखा दे रहा हूँ, बोलने की ज़रूरत नहीं है। आप चाहे तो वीडियो को पुश कर लीजिए और इसको देख लीजिए। बाकी यहाँ पे सारा मेजरमेंट आप यहाँ देख सकते हैं, तेईस इंच का है देख लीजिए। और ये आपको देखने को मिल जाता है, यहाँ पे देख सकते हैं आप ये छः इंच का है। और ये जो बीच का आप देखेंगे दोस्तों, यहाँ पे देखेंगे चार इंच बाई चार इंच का ये बॉक्स है। बाकी यहाँ पे ऊपर की तरफ भी हम एक पट्टी लगाएंगे और उसके बाद साइड में भी एक पट्टी लगाएंगे। और इस पट्टी को भी बस सेम स्क्रू से फिटिंग करेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और एक नीचे से छोटा मतलब जो हमारा इलेक्ट्रिक बॉक्स है उसके ऊपर भी एक छोटा सा पीस लगाएंगे। और इसमें हम दो स्क्रू लगाएंगे क्योंकि ये छोटा नहीं है। ये देखेंगे इसको भी राइट एंगल चेक करेंगे और चेक करने पर देखेंगे ये परफेक्ट है, अब इसको छोड़ देंगे। बाकी यहाँ पे इसका मेजरमेंट दिखा देखता हूँ, आप देखेंगे यहाँ पे जो ऊपर वाला पट्टी है ये साढ़े आठ इंच का है, आपको देखने को मिल जाता है। बाकी ये भी देख सकते हैं आप, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है मेजरमेंट जो भी है आप देख लीजिए। बाकी इसका भी आप देख लीजिए कितना है, ये यहाँ पे देख लीजिए। ये सभी मेजरमेंट आपको क्लियर आपको दिख रहा होगा टेप से। और बाकी यहाँ पे छोटा सा एक एकदम छोटा सा ये चार इंच का है, क्योंकि बीच का जगह हमारा छः इंच का था ना, तो ये चार इंच का पीस हमने सिंगल स्क्रू लगाया और इसको राइट एंगल रख के इसको चेक कर लेते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं।
और उसके बाद ये हमारा जो फिटिंग है दोस्तों फाइनल फिटिंग हो चुका है। बाकी यहाँ पे मैं दिखाता हूँ फुल जो हमने कितना कितना कहाँ कहाँ पट्टी कैसे कैसे लगाया, बाकी आपको पूरा देखने को मिल जाता है। साइड से आप देखेंगे कुछ इस तरह से दिख रहा है। बाकी इसको पेंट का काम चल रहा है। और जो हमारा इलेक्ट्रिक बॉक्स था, जो एमसीबी वाला बॉक्स था, उसके ऊपर आप देखेंगे यहाँ पे हमने ऊपर और नीचे दो चैनल लगा के, यहाँ पे ऊपर नीचे दो चैनल लगा के इसको स्लाइडिंग के लिए बनाया हुआ है। इसके ऊपर दोस्तों हमने एक कंप्लीट डिटेल के साथ वीडियो बनाया हुआ है, चैनल पर ऑलरेडी डाल डाल के रखा है। अगर आपने देखा तो अच्छी बात है, नहीं देखा तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आई बटन में दे दूंगा, आप उसको देख लीजिएगा। बहुत अच्छा मतलब अच्छे से समझा के रखा है। बाकी यहाँ पे देखेंगे दोस्तों हमारे डिजाइन बन के तैयार हो। बाकी यहाँ पे देखेंगे पेंटिंग का काम थोड़ा बाकी है, पेंटिंग होने के बाद कुछ इस तरह से दिखेगा। वीडियो दोस्तों हमारा कैसा था नीचे तक कमेंट करके जरूर बताइए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलता हूँ दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक से, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।